गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए यहाँ पर एक बार फिर से चर्चा करेंगे यहाँ की करंट अफेयर पर। और दोस्तों, जिन्होंने भी अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, हमने आपके लिए यहाँ पर WhatsApp Group भी बना रखे हैं जिस पर जो भी नए अपडेट्स रहेंगे, नोटिफिकेशन रहेंगे, वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप भी हमारा है, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। Instagram पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और जिन्होंने ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि नए अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। और इन सब के लिंक है जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। इसके अलावा जो हमारा एप्लीकेशन है फिलर फॉर्म, वो अब आप सबके बीच में आ चुका है, जो कि आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। आप वहाँ से इसको डाउनलोड कीजिए, इसका रजिस्ट्रेशन कीजिए, जो कि इसका रजिस्ट्रेशन है वो बिल्कुल फ्री है, यानी कि आपको कोई भी पेमेंट यहाँ पर नहीं करना पड़ेगा। बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन जो कि आपके हर एग्जाम में इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वहाँ पर कोई सा भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है, तो प्लीज़ क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि हर क्वेश्चंस के यहाँ पर एक वैल्यू होती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि टेलीमेडिसिन सेवाएं प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा सेहत ओपीडी पोर्टल शुरू किया गया है। तो the Sehat OPD portal has been launch by the government to provide telemedicine services to. Option है PSB, option B MSME, option C पत्रकार, ऑप्शन डी सशस्त्र बल या ऑप्शन ई राजनेता। तो किसके द्वारा यहाँ पर जो टेलीमेडिसिन सेवाएं प्रदान करने के लिए सरकार के द्वारा एक सेहत ओपीडी पोर्टल शुरू किया गया है, तो किसको ये सेवाएं दी जाएगी? तो सशस्त्र बल को टेलीमेडिसिन सेवाएं प्रदान करने के लिए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सशस्त्र बल। राजनाथ सिंह जो कि रक्षा मंत्री हमारे, तो रक्षा मंत्री कौन है? श्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 27 मई 2021 को सेवा ई स्वास्थ्य सहायता और टेलीपरामर्श ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया। रक्षा मंत्री Rajnath Singh launch the service e health assistant and tele consultants OPD portal on May 27, 2021 through video conferencing. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण IFSCA ने निवेश कोष पर एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया। इस समिति का अध्यक्ष कौन है? तो निवेश कोष पर एक समिति का गठन किया गया है, इसके अध्यक्ष कौन है? The International Financial Service Centre Authority has constituted an expert committee on investment fund. Who is the chairperson of this committee? तो IFSCA ने जो निवेश कोष पर यहाँ पर जो गठन किया है समिति का, इसका अध्यक्ष हैं option A Shankar Narayan, option B Ajay Bagga, option C Nilesh Shah, option D Rhythm Desai, option E Roshni Arora. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी नीलेश शाह। तो नीलेश शाह जो कि अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्राधिकरण ने निवेश कोष पर एक विशेषज्ञ समिति गठन किया, उसके चेयरपर्सन हैं।
The International Financial Service Centre Authority has constituted an expert committee on investment fund. Next question है, उस भारतीय का नाम बताइए जिसने हाल ही में 2021 प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड जीता है। तो 2021 का प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड किसने जीता है? Name of the Indian who has recently won the 2021 Princess of Asturias award. तो इंडिया की तरफ से जो भारतीय हैं उनका नाम बताइए जिन्होंने 2021 का प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड जीता। ऑप्शन है Abhijit Banerjee, option B Amartya Kumar Sen, option C Arvind Subramanian, option D Raghuram Rajan, option E Kumar Vishwas. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य कुमार सेन को 26 मई 2021 को सामाजिक विज्ञान श्रेणी में स्पेन द्वारा 2021 प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड से सम्मानित किया गया। Indian economist and Nobel laureate Amartya Kumar Sen has been conferred with 2021 Princess of Asturias Award by Spain in the Social Science category on May 26, 2021. Next question है कि किस राज्य ने केंद्र और राज्य सरकार की नीति के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए अभिभावक मंत्री नियुक्त किया गया है? तो अभिभावक जो मंत्री नियुक्त किया गया है केंद्र सरकार की तरफ से, राज्य ने केंद्र और राज्य सरकार की नीतियों के जो कार्यान्वयन है उनकी निगरानी के लिए, उनकी जो कार्यशैली है उनकी निगरानी के लिए, तो which state has appointed guardian minister to oversee implementation of central and state government policy. तो किस राज्य ने यहाँ पर जो नियुक्त किया गया अभिभावक मंत्री है? तो ऑप्शन है Assam, option B Tamil Nadu, option C Himachal Pradesh, option D Jammu Kashmir. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए असम। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा। तो अमन हेम हिमंत बिस्वा शर्मा ने राज्य के सभी चौंतीस जिलों में सरकारी नीतिगत फैसले, प्रशासनिक सुधारों और अन्य कल्याणकारी योजनाओं के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए अभिभावक मंत्री नियुक्त किए हैं। इन जिलों के संतुलित, तेज और सतत विकास के लिए असम के सभी चौंतीस जिलों के लिए तेरह अभिभावक मंत्री नियुक्त किए हैं। Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma has appointed guardian minister to oversee implementation of government policy decision, administrative reform and other welfare scheme in all the 34 districts of the state. 13 guardian minister has been appointed for all 34 districts in Assam for balanced, speedy and sustainable development of these districts. Next question है कि इन वैज्ञानिकों में से किससे अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो 2020 का जो अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार किससे सम्मानित किया गया है, किसे दिया गया है? Who among the scientists has been conferred with the International Annie Award 2020? Option A G Madhavan Nair, option B Roddam Narasimha, option C Bernardo Rao, option D Shekhar Mittal या option E C N R Rao.
तो अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार यहाँ पर किसे दिया गया? इसका राइट आंसर होगा option E C N R Rao. प्रख्यात भारतीय वैज्ञानिक और Bharat Ratna professor C N Rao को इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020, जिसे कि एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है, इसे सम्मानित किया गया। Indian scientist and Bharat Ratna professor C N R Rao has been felicitated with the International Annie Award 2020, also called the Energy Frontier Award. Next question है कि when is the World Hunger Hunger Day observe? विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया जाता है, कब इसको ऑब्जर्व किया गया है? तो ऑप्शन है 25 मई, ऑप्शन बी 28 मई, ऑप्शन सी 26 मई, ऑप्शन डी 27 मई या ऑप्शन ई 29 मई। इसका राइट आंसर होगा कि विश्व भूख दिवस मनाया जाता है ऑप्शन बी 28 मई। 28 मई को द हंगर प्रोजेक्ट विश्व भूख दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक खेलों में कुश्ती मैचों में एम्पायरिंग करने वाले भारत का एकमात्र रेफरी कौन है? तो भारत के एकमात्र रेफरी कौन है जो कि टोक्यो ओलंपिक खेलों में कुश्ती मैचों में एम्पायरिंग करते हैं, जो कि भारत के एकमात्र रेफरी है? तो कौन है वो? Who is the only referee from India to officiate in wrestling matches of the Tokyo Olympic Games? Option Arvind Kumar, option B Amitabh Kumar, option C Anand Kumar या ऑप्शन डी अशोक कुमार या ऑप्शन ई अजय कुमार। तो कुश्ती मैचों में एम्पायरिंग करने वाले भारत के एकमात्र यहाँ पर रेफरी हैं वो हैं, इसका राइट आंसर होगा अशोक कुमार। अशोक कुमार टोक्यो ओलंपिक खेलों में कुश्ती मैचों में एम्पायरिंग करने वाले देश के एकमात्र रेफरी होंगे। Ashok Kumar will be the only referee from the country to officiate in wrestling matches of the Tokyo Olympic Games. Next है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष किसे चुना गया है? Who has been recently elected as the president of the International Narcotics Control Board? तो अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष किन्हें चुना गया है? ऑप्शन है Jagjit Pandit, option B Jairam Pandya, option C Jairam Pavadia, option D Jagdeep Swami, option E Jagjit Pawadia. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई जगजीत पवाड़िया। भारत के पूर्व नारकोटिक्स आयुक्त और भारतीय राजस्व सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी जगजीत पवाड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है। तो जगजीत पवाड़िया को पवाड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है। Jagjit Pawadia Pawadia the former narcotics commissioner of India and a retired officer of the Indian Revenue Service has been elected president of the International Narcotics Control Board.
नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस बैंक ने हाल ही में यूपीआई आईडी को अपने डिजिटल वॉलेट पॉकेट से जोड़ने की एक अनूठी सुविधा शुरू की? तो इसकी घोषणा कौन से बैंक के द्वारा की गई है? यूपीआई आईडी को अपने डिजिटल वॉलेट पॉकेट से जोड़ने की जो ये एक सुविधा है यहाँ पर इन्होंने करने की घोषणा की है। तो कौन सा बैंक है कि which of the following bank has recently announce the launch of a unique facility of linking a UPI ID to its digital wallet pocket? Option है Axis bank, option B IDBI bank, option C ICCI ICICI bank, option D SBI bank. इसका राइट आंसर होगा option C ICICI bank ने यूपीआई आईडी को अपने डिजिटल वॉलेट पॉकेट से जोड़ने की एक अनूठी सुविधा शुरू करने की घोषणा की है, जो कि मौजूदा प्रथा से एक प्रस्थान का प्रतीक है और ऐसी आईडी को बचत बैंक खाते से जोड़ने की मांग करता है। The ICICI bank has announce the launch of a unique facility of linking a UPI ID to its digital wallet pocket, marking a departure from the current practice that demands such IDs be linked with a saving bank account. Next question है, भारतीय वायुसेना में भारत की पहली और एकमात्र महिला जो उड़ान परीक्षण इंजीनियर के लिए योग्य है। तो भारतीय वायुसेना में भारत की पहली और एकमात्र महिला जो कि उड़ान परीक्षण परीक्षण इंजीनियर के लिए योग्य है, तो is India's first and only woman in IAF qualify for flight test engineer. Option है Amrita V Oleti, option B Akshita V Oleti, option C Anjita V Oleti, option D Akshita S O. तो यहाँ पर भाई भारतीय वायुसेना के लिए जो कि भारत की पहली और एकमात्र महिला है जो कि उड़ान परीक्षण इंजीनियर के लिए योग्य है, तो वो है ऑप्शन बी। एक अधिकारी ने कहा कि squadron leader Akshita V Oleti भारतीय वायुसेना में इस भूमिका के लिए योग्य पहली और एकमात्र महिला हैं। एक उड़ान परीक्षण इंजीनियर के रूप में वह सशस्त्र बलों में शामिल होने से पहले विमान और हवाई प्रणालियों के मूल्यांकन के लिए जिम्मेदार होगी। Squadron leader Ashrita V Oleti is the first and only woman in the IAF qualify for the role and as a fight as a flight test engineer. She will be responsible for the evaluating aircraft and the airborne system before their induction into the armed force, said one of the official. धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और जिन्होंने भी अब तक एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ डाउनलोड कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।